कोई भी गाना हर स्केल से कैसे बजाएं, कोई भी गाना हर स्केल से बजाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, क्या प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्या फार्मूला लगता है, सारी चीज़ आज मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा। क्योंकि जो फार्मूला आज मैं इस वीडियो में आपको बता दूंगा ना, उसको सीखने के बाद आप लोग बहुत ही आसानी से कोई भी गाना हर स्केल से बजा सकते हैं। इसलिए इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि अगर आप लोग कोई भी इम्पॉर्टेंट पॉइंट मिस कर देंगे तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा और आप लोग कहेंगे सर मुझे कुछ भी समझ में नहीं आया। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है स्नेहिल और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Bhairavi Aangan. तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर करते हुए। तो दोस्तों, जो ये चीज़ है ना कि कोई भी गाना हर स्केल से कैसे बजाएं, तो मान लीजिए आप कोई गाना बजाते हैं सी शार्प से, ठीक है, आप कोई गाना बजाते हैं सी शार्प से और आपको कोई कह दे कि आप वही गाना डी से बजाइए, या कोई कह दे कि आप वही गाना डी शार्प से बजाइए, ई से बजाइए, एफ से बजाइए, एफ शार्प से बजाइए, ठीक है, तो आप लोग के लिए बहुत बड़ा महाभारत हो जाएगा और आप लोग उसको बजा नहीं पाएंगे। तो इसलिए आज मैं इस वीडियो में बहुत ही आसान तरीका लाया हूं और जो बहुत ही आसान तरीके से फार्मूला बताऊंगा, उसको सीखने के बाद आप लोग बहुत ही आसानी से आ, कोई भी गाना हर स्केल से बजा लेंगे। और मैं कहना चाहता हूं पहले कि पहला पॉइंट ये है कि मैं कहना चाहता हूं कि इसको फार्मूला देखने के बाद, ट्रिक देखने के बाद आप लोग प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो सबसे प्रॉब्लम की चीज़ तो यही हो जाती है हो जाती है कि आपको प्रैक्टिस करना सबसे ज़रूरी है। क्योंकि मैं सिर्फ ट्रिक और फार्मूला बता सकता हूँ, आपको घोल कर पिला नहीं सकता हूँ, तो आपको प्रैक्टिस करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। कोई भी चीज़ हो, अगर आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, अभ्यास नहीं करेंगे उसका, तो आपको आ नहीं सकती है। तो सबसे पहले ज़रूरी यही है कि आप प्रैक्टिस करें उसका, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको फार्मूला बताता हूँ। तो मैंने यहाँ पर एक कॉपी ले रखी है और उसमें फार्मूला लिख के रखा हूँ, तो उसको मैं लेकर आता हूँ। तो ये देख सकते हैं, मैं यहाँ पर फार्मूला लिखा हुआ हूँ और आपको दिखा रहा हूँ, और मैं आपको इस फार्मूले को समझाता हूँ कि ये क्या लिखा हुआ है और इसको कैसे फॉलो करना है, ठीक है। तो मान लीजिए आप पहले सा बजाते, सा कहाँ से बजाते थे पहले, मान लीजिए आप सा जब आप सीखना शुरू किए, हर कोई को जब आ, सीखना शुरू करते हैं हर कोई, तो सबसे पहला सा उनको यही बताया जाता है कि बेटा सा ये है, रे ये है, गा ये है, पा ये, मा ये है, पा ये है, ओके, ऐसे बताया जाता है। तो सबसे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि कोई बटन सा नहीं है, कोई बटन रे नहीं है, कोई बटन गा नहीं है, कोई बटन मा नहीं है, कोई बटन पा नहीं है। दुनिया के सारे बटन सा हैं, रे हैं, गा हैं, पा हैं, सब यही है। सारे बटन क्या हैं, सारे गामा पाधा निसा, सारे बटन दुनिया के सारे गामा पाधा निसा है, कोई बटन सा नहीं है, कोई बटन रे नहीं है। सबसे पहले मैं यही बताना चाहता हूँ। और सबसे पहले जैसे आप यहाँ से बजाते थे कि आपको यहाँ से बताया गया होगा पहले कि यहाँ से सारे गामा कैसे बजाना है, तो आप लोग कैसे बजाते रहे होंगे सारे गामा। ओके, आप लोग ऐसे बजाते रहे होंगे सारे गामा। तो सबसे पहले आपको प्रैक्टिस क्या करनी है, तो जो यहाँ पर मैंने फार्मूला लिख के रखा है आपको इसी के अनुसार प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ प्रैक्टिस क्या करनी है। आपको प्रैक्टिस करनी ये है कि आपको जितने भी बटन हैं सारे बटन से शुद्ध शुद्ध सारे गामा बता बजाना है, ठीक है। शुद्ध, जैसे यहाँ से आप बजाते थे यही चीज़ आपको यहाँ से भी बजानी है, यहाँ से भी बजानी है, यहाँ से, ये सब सब से ये चीज़ बजानी है और अच्छे से प्रैक्टिस करना है इसका। तो फिर उसके बाद आगे बताता हूँ फिर क्या करना है। तो आप लोग यहाँ से कैसे बजाएंगे वही चीज़, यहाँ से कैसे बजाएंगे, यहाँ से कैसे बजाएंगे। आपको तो यहाँ से बताया गया है कि मैं यहाँ ये सा है, ये रे है, ये गा है, तो यहाँ से कैसे बजाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि कैसे बजाना है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने लिख कर रखा हुआ है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख कर रखा हुआ है। पहला क्या है, पहला सा है, ठीक। दूसरा क्या है, दूसरे में कोमल रे लिख के रखा है, ये कोमल रे है। तीसरा क्या है, तीसरा तीसरा शुद्ध रे है, ठीक है। उसके बाद चौथा क्या लिखा है, चौथा है कोमल गा, फिर पांचवा शुद्ध गा, छठवां शुद्ध मा, सातवां तीव्र मा, आठवां पा, नौवां शुद्ध कोमल धा, दसवां शुद्ध धा और ग्यारहवां कोमल नी। फिर उसके बाद बारहवां मैंने लिख के रखा है शुद्ध नी, फिर वापस से सा आ जाएगा, यहाँ से फिर से सा आ जाएगा, ठीक है। तो आपको इसी से इसी के अनुसार बजाना है। जैसे आप यहाँ से बजाते थे तो आपको यहाँ से बजाना है। जैसे मैंने यहाँ से, आप यहाँ से कैसे बजाते थे, जैसे पहला ये शुद्ध सा लिखा है तो आप शुद्ध सा बजाएंगे, ठीक है। कैसे बजाएंगे, फिर उसके बाद दूसरा क्या लिखा हुआ है, दूसरा शुद्ध आ, कोमल रे है, तो कोमल रे नहीं बजाना है आपको। दूसरा बटन क्या है, कोमल रे, कोमल रे आपको नहीं बजाना है। तीसरा क्या है, शुद्ध रे है, शुद्ध रे आपको बजाना है। फिर उसके बाद चौथा क्या है, चौथा बटन है कोमल गा, ठीक है, चौथा बटन कोमल गा है, कोमल गा आपको नहीं बजाना है। पांचवा बटन बजाना है शुद्ध गा। फिर उसके बाद छठवां क्या है, शुद्ध मा है, शुद्ध मा आपको बजाना है। फिर उसके बाद सतवां क्या है, तीव्र मा है, तीव्र मा आपको नहीं बजाना है। आठवां बजाना है पा। फिर उसके बाद नौवां क्या है, नौवां कोमल धा है, कोमल धा आपको नहीं बजाना है। फिर दसवां बटन क्या है, दसवां बटन में शुद्ध धा है, शुद्ध धा आपको बजाना है। फिर उसके बाद ग्यारहवां क्या है, ग्यारहवां कोमल नहीं है, कोमल नहीं आपको नहीं बजाना है। बारहवां क्या है, बारहवां बटन में शुद्ध नहीं है, शुद्ध नहीं आपको बजाना है। फिर उसके बाद वापस से यहाँ से सा आ जाएगा, ठीक है। तो आपका समझ में आ गया होगा। तो देखिए कैसे है, पहला, तीसरा, पांचवा, छठवां, आठवां, दसवां, फिर उसके बाद बारहवां, फिर उसके बाद वापस से सा, ठीक है। तो ऐसे बजाना है। अब आपको यहाँ से कैसे बजाना है, ठीक है। अब मान लीजिए मुझे यहाँ से बजाना है, यहाँ से कैसे बजाएंगे, तो पहले आपको क्या करना है, मान लीजिए मैं ये सा है, ठीक है, ये सा हो गया पहला सा, ठीक है, यहाँ से आपको बजाना है सा, ठीक है, सा हो, ये पहला क्या है सा, ठीक। उसके बाद दूसरे में कोमल रे है, यहाँ से गिनना स्टार्ट करना है, एक दो तीन चार, ऐसे यहाँ से गिनना है। अगर आप यहाँ से बजा रहे हैं तो यहाँ से गिनना स्टार्ट करना है, अगर यहाँ से बजा रहे हैं तो यहाँ से गिनना स्टार्ट करना है, ठीक है। ऐसे गिनना स्टार्ट करना है आपको। अपना जो कॉपी में लिख के जब इसको लिख लेंगे आप, जो ये मैंने बताया है, तो उससे आप लोग देख देख के इसको प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। पहला क्या है, सा। फिर उसके बाद दूसरा रे है कोमल रे, कोमल रे आपको नहीं लेना है। तीसरे में, तीसरे बटन में शुद्ध रे है, शुद्ध रे लेना है। फिर उसके बाद चौथे में क्या है, चौथे में कोमल गा है, चौथे में कोमल गा है, चौथा बटन आपको नहीं लेना है। चौथा बटन की आ, आ, फिर उसके बाद पांचवें बटन में शुद्ध गा है, तो पांचवा बटन लेना है। कैसे है, ठीक है, पांचवा बटन गा। फिर उसके बाद छठवें में माँ है, छठवें में माँ है तो छठवें बटन ले लेना है। फिर उसके बाद सतवें में को वो तीव्र माँ है, सतवें में तीव्र माँ है, तीव्र माँ आपको नहीं लेना है। फिर आठवां लेना है पा। फिर उसके बाद नौवां नहीं लेना है, नौवें में आपका आ, कोमल धा है। फिर आपको दसवां लेना है कोमल आ, वो शुद्ध धा। फिर उसके बाद ग्यारहवें में आपका कोमल नी है, कोमल नी नहीं लेना है आपको, शुद्ध नी लेना है, इसलिए बारहवां लेना है आपको शुद्ध नी। फिर उसके बाद वापस से सा। ठीक है, तो यही चीज़ आपको हर बटन से प्रैक्टिस करनी है। कैसे था ये देखिए ध्यान से, यहाँ से यहाँ तक कैसे बजाए। ठीक है, तो ऐसे ही आपको सो यहाँ से भी वही सारे गामा पाधा नीसा प्रैक्टिस करनी है, यहाँ से भी सारे गामा पाधा नीसा प्रैक्टिस करनी है। हर स्केल से शुद्ध पहले सारे गामा प्रैक्टिस कर लेना है, सारे गामा पाधा नीसा, तो आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। और मान लीजिए अगर आपको दूसरा राग प्रैक्टिस करना है, जैसे मान लीजिए आप लोग को प्रैक्टिस करना है दूसरा राग, तो मान लीजिए यमन यमन राग ले लेते हैं हम। यमन राग अगर आपको प्रैक्टिस करना है तो यमन राग में कोमल ये तीव्र मा लगता है, ठीक है, तो आपको शुद्ध मा छोड़ देना है, तीव्र मा ले लेना है। ये भी देख लीजिए कैसे, तो कैसे लेना है आपको। जैसे पहला मेरा सा है, सा कौन सा, यहाँ मान लीजिए मैं यहाँ से ले लेता हूँ, फिर से यहाँ से मैं आपको बताता हूँ। पहला क्या है सा, फिर उसके बाद दूसरा क्या है कोमल रे है, रे नहीं लेना है। तीसरा क्या है शुद्ध रे लेना है। चौथा क्या है कोमल गा है, कोमल गा नहीं लेना है। पांचवा लेना है शुद्ध गा। फिर उसके बाद छठवां क्या है माँ है, शुद्ध माँ है, शुद्ध माँ नहीं लेना है क्योंकि हम बजाने जा रहे हैं यमन राग। यमन राग में सारे कोमल ये तीव्र माँ को छोड़कर सारे स्वर शुद्ध लगते हैं, इसलिए तीव्र माँ लेना है। छठवां ये सतवां, फिर उसके बाद आठवां पा, फिर उसके बाद नौवां धा नहीं लेना है, धा छोड़ छोड़कर दसवें में शुद्ध धा लेना है। फिर उसके बाद ग्यारहवां कोमल माँ नहीं लेना है, कोमल नी नहीं लेना है, बारहवें में आपको शुद्ध नहीं मिलेगा, शुद्ध नहीं ले लेना है। फिर उसके बाद वापस से सा, तो I hope आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में ना आया हो तो फिर से वीडियो को रिपीट करके देख सकते हैं। तो I hope आपको एकदम अच्छे से समझ में आ गया होगा। और अगर अच्छे से समझ में आ गया हो और वीडियो एकदम आ, आ, आपको बहुत ही अच्छा लगा हो और आ, आपको बहुत ही अच्छा लगा हो वीडियो, तो इस वीडियो को पूरा अच्छे से देख लीजिएगा। और आप मैं आ, यही आशा करता हूँ कि आप अच्छे से इसको प्रैक्टिस करेंगे और अच्छे से बजाएंगे। फिर अगले वीडियो में हम मिलते हैं, तब लग, तब तक के लिए thank you. आ, तो मिलेंगे तो ज़रूर दूसरे वीडियो में, लेकिन सबसे पहले आपको इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लेना है और इस वीडियो को लाइक कर लेना है और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और आ, बेल आइकन को भी आ, क्लिक कर लेना है ऑल पर, ताकि आपको मिले मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले। Thank you.